हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का Uttarakhand Post पर। उत्तराखंड से जुड़ी हर खबर सबसे पहले Uttarakhand Post पर। साथ ही उत्तराखंड से जुड़े रोचक वीडियो देखने के लिए आज ही सब्सक्राइब करें हमारा यूट्यूब चैनल और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें।
मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी ने मंगलवार को मुख्यमंत्री आवास स्थित मुख्य सेवक सदन में बड़ी संख्या में प्रदेश के विभिन्न क्षेत्रों से आए लोगों से मुलाकात की। साथ ही अपनी समस्याओं से लोगों ने CM धामी को अवगत कराया। CM धामी ने सभी की समस्याएं सुनी, साथ ही संबंधित अधिकारियों को जन समस्याओं के निराकरण के निर्देश उन्होंने दिए। धामी ने कहा कि जन समस्याओं का त्वरित निराकरण अधिकारियों की जिम्मेदारी है। आम जनता को अपनी समस्याओं के निराकरण के लिए बार-बार मुख्यमंत्री तक न आना पड़े, यह सुनिश्चित करना अधिकारियों का दायित्व है। जन समस्याओं का त्वरित निराकरण अधिकारियों की नैतिक जिम्मेदारी भी है। CM धामी से अपनी समस्याएं लेकर आने वालों में सभी धर्मों एवं वर्गों के लोग शामिल थे। मुख्यमंत्री धामी ने कहा कि राज्य सरकार सबका साथ, सबका विकास एवं सबके विश्वास की भावना के साथ सभी की समस्याओं के समाधान के प्रति संकल्पबद्ध है। मुख्यमंत्री ने कहा कि जन समस्याओं का त्वरित निराकरण राज्य सरकार की प्रतिबद्धता है। मुख्यमंत्री ने कहा, हमने प्रदेश की जनता से जो भी वादे किए हैं तथा राज्य के विकास के लिए जो भी संकल्प लिए हैं, उन्हें समयबद्धता के साथ पूरा किया जाएगा। CM धामी ने प्रत्येक आगंतुक से मुलाकात की और उनकी शिकायतों और समस्याओं को सुना। उन्होंने सभी को उनकी समस्याओं का यथासंभव जल्द से जल्द निस्तारण के प्रति आश्वस्त किया, साथ ही इस संबंध में अधिकारियों को भी निर्देश दिए। मुख्यमंत्री ने सभी समस्याओं और शिकायतों का रिकॉर्ड रखने और उन पर की जा रही कार्रवाई का फॉलोअप भी करने के निर्देश अधिकारियों को दिए हैं।
उत्तराखंड से जुड़ी ऐसे ही रोचक वीडियो और खबरें सबसे पहले पाने के लिए आज ही सब्सक्राइब करें हमारा YouTube channel और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें। वीडियो को लाइक करें और शेयर करना ना भूलें।